आप गुर्णानक तेरी लिलाने आ रिये नी जलाला वें दी दुनिया सा रिये उठ दी बैंदी जी जी कैंदी उठ दी बैंदी जी जी कैंदी तैनु तेरी हूर बे ना मार जाल मांवे पेकी तत्ड़ी दे दूर बे ना मार जाल मांवे पेकी तत्ड़ी दे दूर लोग कीत लोग मना देया जीहे जज़बेत दे प्रकटावे हन जो लोग हिर्द्या जो चारके पीडी दर पीडी अगेरे पहुँशते हन लोग बोली साहित दी पलेठी किर एहे मां बोली दा सरमाया हुं दे हन लोग कीत मनुखी मना तो आप मुहारे लेबद रूपतार दे रहें दे हन पंजाबी सब्यचार नाल लोग कीता दा रिष्टा बड़ा पुराणा है पामेहुन रीमिक्स दा तड़का पंजाबी संगीत मों लगन लग प्या है परन्तु लोग कीता दी महक पहला दी तरा आज भी दखराणा है वीवी सदीदे छेमें दहाके तो अठमें दहाके तक पंजाब विच्चे कैसे कलाकार दी गायकी दा चादू रहाय जिसने पंजाबी सब्याचार दे बूटे नो अपनी साफ सुथरी कायकी नाल सिंजया पंजाबी लोग कायकी दा ओह बाबा बोड जिसने तुम्बी दी कोतार नाल साथ सुरां चगा की पंजाबी संगीत विच्च लोग कायकी दी महक पाई तुम्भी दा रचनहार ते रवायती लोग का एकीदा लाल पोला पाला फकीर चाट जो यमले चाटते नानाल परसे धोया पैननान की वीरदी तांगियंद। ओगी सुक्त के वंगरा लकडी। ये मोती हंजुआ दे अक्खो किरने लग पैं। चल की दिलों प्यार दी तक तुडिये। बंदे बंदे दी जड़ी पुआ गिया सें। वे गई खोली अजियों जलु वकडी। ये युजुडे खेत वसामने वाले आवे। ते तर्ती वे रुपकार दी अरकडी। उस्ताश्री लालचन यमला जाट जो आपने आप विच बंजाबी लोग कायकीदाय की युग सी। यमले जाटने शमले वाली चिट्टी पाग साधे कुड़ते चादरी। अदोर्ती जही कडवी जुट्टी विच आपनी सारी जिंदगी दर्वेशा वांग गुजार देती। लालचन यमला जाटता जनम चक नंबर 384 टोबा टेक सिंग जिला लायलपूर पाकिस्तान विच 1911 दियां तिखड दुपैराच पिता खेडा राम देकार माता हर नाम गौर्दी कुखों होया। लायलपूर सांदल बार ओह लाका है जो बाबा नानक वारश शा ते कादर यार दिवी चनम पूमी है। लालचन दे दादा शिरी चंडा राम सुरंगा वजाके गौन दे सन। इना दे पुर्खे बटोल जाती दे सन। जिडे निपाल देश दे बटोल नगर तो पंजाब आय सन। निपाल तो आके पंजाब जिस जगह दे है वसे ओ स्थान अजकल बटाला शेहर वज्जों चान्या जान्दा है। बटाला शेहर दा साज तक दे संगी तक घजाना लोकी पली पांती चान्द दे हन। केहा जान्दा है के लालचंद यमला चाटदा चनम पीर बाबे दी मुराद नाल होया। एना दे बिंड़ दे लेंदे वाले पासेवल एक पीर कटोरे शाह ना दे फकीर दी दर्गा सी। बिंड़ दा पानी खारा होन करके बिंड़ दियां और तां इस दर्गा दे खूतों पानी पारके लिया। मुकलावे तो बाद लालचन दी माता हर नाम कौरने वी एथे पुत्तर प्राप्ती ले सुख सुखी सी। ते लालचन दे जनम तो बाद हरे रांगदाव ज़ाट चड़ा के सुख उतारी। संगीत लालचन नू विर्से विच्छी मिल्या सी। एना दे नाना गुडा राम ते दादा चंडा राम दो में अपने जमाने दे मशूर लोग का एकसान। लालचन नू गाउन दी चेटक 6-7 साल दी उमर्च लगी। ओना दिनाज पिंड़ दी दर्गा दे हर साल 15 हार नू दिन दन दा मेला लगता सी। नौक साल दी उमर्च पहली वारी लालचन ने एस लोक मेले विच काया। उन्नी सो उन्नीच एक दर्दनाक वाक्या होया। लालचन दे पिता खेडा रामदा देहां धो गया। इस सदमे ने पूरे परिवार नू चंजोड के रख दिता। लालचन दी माता हर नाम को और अपने बज्यानों लेके अपने पेके पिंट चक चूड सिंगा गई। लालचन दा बजबन दे जवानी इसे पिंट चुबीत्या। नान के कार्च लाल चंद अपने नाने गुड़ा रामकुल बैठ के किन्हा किन्हा चिर उन्हादा गौन सुन्दा रहेंदा। सुरंगा वजाउना भी लाल चंद ने अपने नाने कुलों छोटी उमर विच्छी सिख्या सी। चोटे हुंद्या लाल चंद लायल पूर्दी सुरीली कायका खुर्शीदा बेगम दी गौन कलातों पर बावत होया। ओ खुर्शीदा बेगम नू लुक के रियास कार्द्या सुन्या करता सी। लोग तारा तायना दे प्रिवार विच्छी सी। पिता खेडा राम, माईया, लगडे, तोरा टोला, बैंथ हीर, कुंदले लोग कथावा, जैमन फत्ता ते पुन्नु वी काउं दे सन। उना दिनाज गायकीनू लोकी पहुसत कार दे सन। गायक कलाकार भी आपनी आणखते पके सन। परंतु रोजी रोटी तोरन ले, गायकी ते निर्बर नहीं सिर्या जा सकता। इसे करके एक कारबार तोरन ले, लाल चननू टंगर चार ने ते खेती बाड़ी करनी पई। लाल चन केंदे सन। के जदो मेरे मुझ फुटी, जवानी चड़ी ता कारदियां जिम्मेवारियां मेरे मोड़े आणपईयां। पर एना हालातांच मैं अपनी गायकी ते शौक नू अपने अंदर पाली रख्या। कारदे कमा कारां तो वेल कटके ओ अपने नाने नाल दूर दूर मेलियां, मुशायरियां, फकीरां दिया कुलियां ते कौन जान दे सन। इसे करके यमले जटती कायकी उत्ते ओना दे नाना गुडा रामदा पर बाव सी। बश्पन तो जवानी तक अपने नाना जी नाल संगत कारद्यां एना दी आवाज वेच मिठास्ते लैता आ गई सी। परंतु सुर्दा ग्यान सिखन लै आपने 1903 कती दे लागे सूध का नंगल से आलकोट ते परसिद कवईये पंड़त साहिब द्याल नो अपना उस्ताथ तार्या। पंड़त जी पुरातन लोक साजां ते कौन दे सन। सुरंगा वजाउना लालचन ने अपने नाना कुडा रामतो सिख्या। टोलकी ते दो तारा वजाउन दा बाल पंड़त द्याल ने सखाया। आपने उस्ताथ नालाप मेल्या ते मैफिलाच कौन जान दे सन। पंड़त साहिब त्याल कोल आप 1908 तक रहे। एना स्तारा वर्याच आपने शास्त्री संगीत दी सिख्या भी लई। लायलपुर देफत्ते दीन वाले पिंडविच चौदरी मजीद जो कि शास्त्री संगीत दे बड़े परपक कलाकार सन। एना तो लालचन ने शास्त्री संगीत दी सिख्या लई। उस्तार चौदरी मजीद दी संगच आपने राकाच निपुनता हासल कीती। चन्वरी 1905 विच आप दी शादी मुल्तान देवसनी केसर चांदी लड़की राम रखी नाल हुई। द्यालुसबा आवाली राम रखी ने अपनी सारी उमर लालचन दा साथ देता। कार्दियां जिम्मेवारियां आपने बागे राम रखी लालचन दे र्यास करन ले कार्दा महौल शांत राखती सी। राम रखी दी कुखों साथ बच्चयां ने चनम लेया। एनाच पांच लड़के ते दो लड़कियां सान। 1947 जदों देश्ती बंड हुई तां लालचन अपने परिवार नाल लायलपुर पाकस्तान तो एदर वलीपुर बिंड जिला लुद्याना चा गए। कुछ समा एस बिंड च रेंड तो बाद आपने जवाहर कैम्प लुद्याने डेरा लाया। जवाहर कैम्प पस्ती पच्छमी पंजाब तो उजड के आए शर्नार्थियां दा कैम्प सी। बाद वेच एहे जवाहर नगरवज्जों अबाद हो गया। पाकिस्तानों उजड के लुद्यानेच अपने आपनू स्थापत करन ले लाल चन ने बड़ी मेनत मशकत कीती। शुरू दे दिनाच आपनू कोर करीबी दे दिन भी देखने पए। केहा जान्दा है के ओदों यमले जाटनों सिरफ दोर पईये लईवी दे हाड़ी करनी पई। फिर गुज समा कंटा कार चौंक लो त्यानेच फुल भी वेचे। दे माली दे दोर दे भी कम कीता। नरायन सिंह दर्दी जो पंजाबी दे परसद स्टेजी कवी हुए हन। एक दिन उनानू लाल चंद ने सुरंगे ते ससी गा के सुनाई। दर्दी लाल चंद दिकाएकितों पर बावत होके इनानू अपने नाल कवी दरबारा ते ले जान लाग पाए। जदो यंबले दे नाल संपर कोया दर्दी साइब लाया ता एक तुम यहाली दे काम कर सकने हैं और जी मैं कारदेना। उनान इक टगा लागता के तुम यह थेवाया कर। उना ने बड़ी इमानदारी दे नाल, पानी लगाना, सारा काम करना, फुल वगेरा चुगने, ता जड़े फुल सी ओनानू बाहर ले जान्दा सी, वेच लेन्दा सी, हार परोके दे देने कि सेतना। मेरे अस्वंड सर्दार राम रेंड सिंग दर्दी एना थे एक एडमी खोल ले, जेल रोड दे उते, गुरु अंगत देव कॉलेज, वो थे ग्यानी, बुद्धी मानी, ते विद्वानी, ते अंग्रेजी दियां कलासां लग दियां सी, असी एक दिन शाम नो कारा है, काफी ठोड़ा निरा, त为षे थे रामे से थी ङूओ, सानु किसे दे गांड इआ वाज दिती ते ददी अदर्दी सह scholar Benis, अपलनगत के बढ़ी सुरीली आवाज है क्यों के लो दो अनुमे से अ बढ़ी सुरीली आवाज है क्ै। अंदरों पता लग जांग या एक चोटा प्रान इसी रमला, एक जागर, दो प्राहूर वी सी नाल, एदी पतनी दाना सी राम प्यारी, पता लग गया के जमला गा रहे है, दर्दी साथ ने बुलाया, जमले तु तु बड़ा वदिया गाना है, तु एक एड़े पासे पागिया, चल तु मेरे नाल, मैं तहनू जदों कभी द उत्यों कर लिया, तु बवत बॉत प्सांदी तुम जल गान ओड दोनी तुम भी लुना की रखायो की होही एपनी तु भी झा धूज़ी नाल गान ठीकते पहानी, तंध होड़े नाल गांदी तु टी भी देखए था कि रखेया, आपनी तु होड़े बूड़े घ्र थी ताई जिमले नि पहली बारी ऐ किला राइपॉर जहके गाया. उस तोंबाद जित्थेवी जानदे स्ञ, जिमले न नाल लेके जानDe सी. इस करके दी रोजी रोटी दा बड़ा वध्यासादन बंगगिया, जित्थे गांदा सी उत्थों पैसे मिलदे सी, तो माली दा काम छड़ देता, और किसे दे जम्मे लगा देता तो एनू जिते भी जाना उनने नाल ले जाना 1948 तो लाल चंद ने तुमबिच तार पाके नराइन सिंग दर्ती नाल, कवी दर्बारां, मुशायरें ते कानफरेंसांच जाना शुरू कर देता पहला पहल लाल चंद ने तार्मिक वारां काईया फिर लोकां दी फर्माईश ते हीर, ससी, मिर्जा ते लोक कथावां भी काईया कई बार लाल चंद नराइन सिंग दर्ती दियां कवतावा स्टेज तो गाउंदा दर्ती जी नाल कई साल स्टेज करन तो बात लालचंद आप भी तुक बंदी करन लग प्यासी फेर लालचंद परसिद पंजाबी कवी लाला सुन्दरदास आसी जो के तनीराम चातरिक देशगिर्द सन उनातों कवितावां गीत लिखने सिखन लग प्या लालचंद नू यमला जटता नाम भी सुन्दरदास आसी ने तिता उस्ताज सुन्दरदास आसी जी कोल लालचंद तो इलावा होर कई नौजवान भी कवितावां ते गीत कारी सिखन लई आउंदे सन लालचंद कोरान पढ़ हून करके गीत नहीं से लिख सकता परन्तु तुकबंदी जोड़दा खूब सी एक दिन होया एंज के आसी जी ने हासे मजाख चिलालचंद नू के हाँ पस ओधू तो लालचंद नू लोग की यमला जट कहनला पए बात चिल लालचंद ने भी अपने ना नाल यमला जट चोड लिया ते लालचंद बन गया शिरी लालचंद यमला जट हट गुर्णनक तेरी लिला न्यारी ये निज़ा लाला वेंदी दुनिया सारी ये पुल पले खे मुड के भेरा पाजावी चारे कूट हनेरा जोत जगाजावी बाणी दे था वैशन चरी खमारी ये सद गुर्णनक तेरी लिला न्यारी ये उन्नी सो अर्ताली उनन्जाच लालचंद ने अपने नाल दो साजिंदे रहला के आपना म्यूजिकल क्रूप पणाया ते सुतंतर तौर ते प्रोग्रामा ते जाना शुरू करते ता उन्नी सो पंजाएक वंजाच जदो करतार सिंग दुकल जलंदर रेडियो तो परडूसर हुंदे सी ओदो उनने यमले जटतों रेडियो ते गीत कवाए रेडियो तो लाल चंदी परसिदी पूरे पंजाब जफैलन लगी इसे करके रेडियो वाले उना नू चार-चार महीने बाद गीत कवाए ले पुलाण लगे दूर संचार दे जादा सादन ना होन करके उना दिनाच रेडियो ही एक अजीहा मादिम सी जिसने यमले जटनू पंजाब दे हार पिंड़ परसिद कर दता सी पिंड़ दे लोकी उना बारे केंदे के यमला जट मुहों पैसे नहीं मंगता एस फकर नू जो चिनने पैसे दे देंदा है ए उनने ही प्रवान कर लेंदा है सदा नहीं जवानी ते आशमा पे सदा नहीं जबाल वरेस मिया सदा रहना दौलतां फील कोड़े सदा रहना कारवे केस मिया पर जड़ तक इस अनसार रहेगा जड़ तक सूरी चंद रहेगा लाल चंद यमला जट दी गैकी रहेगी एहो जे कलाकार कदे नी मर दे उह मेंशा है लोक मना देखते रेंदेने लोक ओंदे रहेए चले जान दे रहे और मैं समझदा के लाल चंद यमला जट जी दा मैं आशक हूं उधी गैकी दा उधी सुरदा उधी कलाम दा उधी शब्दा दा उधी साथगी दा ते इहो जे लोक आज लोड है पंजआब नो के पंजआब दे विच लाल चन यम्रा जट वर गे ओ लोक के जिते जिते भी साड़े पंजाबी बेठे ने ओ तारती ने जुड़न अपनी मां बोली देना जुड़न और जुड़न देना जुड़न रहन दे विची करा कारते गायक दी और ओधी सबूती है और ओधा रंग है ओधी शक्ती है मैं समझदा कि लाल चन यम्रा जट एक बहुत वड़ा कराना सी उन्नी सो बवंजाच लाल चन दा पहला ग्रामो फोन तबा एच एम वी कंपनी ने रिकॉर्ड कीता असल च यम्रे जटनू किसे ने वहम पादिता सी कि रिकॉर्डिंग करन वाली मशीन कलाकार दी आवाज खिच लें दी है परन्तु कंपनी वालें दिया मिन्ता तरलें तो बाद लाल चन ने तब्यां दी रिकॉर्डिंग करवाई दूजे ग्रामो फोन दी रिकॉर्डिंग दा कोई पक्का पता नहीं परंतु एहे किहा जान्दाए के दूजे तवे ने यमले जटनू कारकार पंचा दिता सी 1903 विच लाल चंद नाल एना दा पलेठा शगिर्थ किरपाल सिंग पोला जुड़या कुझ लोग हर पजन सिंग हीर नुवी उस्ताज जी दा पहला शगिर्थ मान दे हन परंतु एस कालदा कोई ठोस सबूत नहीं मिलदा 1904 पंजाब दे पिंडाच जदों किसे दे करे व्या हुन्दा कोई समागम हुन्दा चट मंजे जोड के स्पीकर लग जान्दा पिंडाँ दे लाउट स्पीकराचों यमले दे गीत वाज दे कन्नी पैन्दे मालवा ते दो आबा एह दोवे लाक्याच दूर दूर तक यमले चटने अखाड़ी लाए देख मेरा रूप वे चना ठठा मार दा चरिया तो भार पे अकर वे गुदार दा अल्ला जिव जाई जान आई मेरे खानियाँ निते सड करी न ख्याव भे जानियाँ अज मेरा लौनाई महार खर्ज गियाँ करा जन्ना अच्च मेरा साथ वे बड़ा जूंगा पाणि मैनों लगी दिने हाथ वे खर्ज गियाँ करा जन्ना अच्च मेरा साथ वे बड़ा जूंगा पाणि मैनों लगी दिने हाथ वे जिंदर हो थे काए कर लाए मेरे जानियाँ दुखी हुंगा जावे वाल वाल वे जानियाँ अज जो मेरा जावनाई महार हुन यमले नू शोहरत दे दौलत तोवे मिलन लग पईयाँ सान। परंतु फकर्स बावाले यमले चाट लई पैसे दी कोई पौती एमियत नई सी। 1955 दे लागे यमले चाट दे अखाणा लाउन दी कीमत ती तो पंजार पईये सी। कई वारता स्थिती एह हुन दी कि यमले दी तारीक ना मिलन करके लोग की अपने तियाँ पुत्रां दे व्यामा दी तरीक अगे पादन दे सन। एस लोग कायक नू प्यार करन दी इस तो वड़ी होर की कीमत हो सकती है। यमले जट्टी कायकी दे जादू दा एक होर किसा बड़ा परसित दै। एक वार किसे स्टेज तो जवाहरलाल नेरू यमले जट्टी कायकी सुनके बड़े परबावत होए। उन्हाने यमले नू मू मंग्याए नाम देन दी पेशकष की दी। परंतू यमले जट्ट ने हसके इनकार कार देता। यमले दा जवाब सुनके जवाहरलाल नेरू ने उसनू अपने कलावेच कोट लिया। ते बाच उस्ताद दी शमले वाली पग अपने सर ते राखके ते हाथ जवाहरलाल नेरू ने फोटो किछवाई सी। परंतु एस फोटो दी किद्रों प्राप्ती नहीं हो सकी। उन्नीसोच पिंजाच यमले जट्टा मेल प्रफेसर किरपाल सिंग कसेल नाल होया। बाच दोवें पगवट पाई पढ़ गए। काम करता सा। तो उस वक्त मेरी उन्ने मुलाकात होई। फिर इसी पूर्ने एक वरी कह एक पार्टी ना मिन्दजी तो मेरे नाल सान उस्ताज जीवी नाल सान रेडियो थे। उस तो फिर ज्यादा साले सुनबंद जुड़ गया। फिर मजद ध्याने आ गया। फिर मेरे नाल तेकरीबन संपार को नाज बदा गया। और खीर वो इस साथ तक बदया। खास्ता थो जिदो मैं दुबारा मेरे अन्यत्रानी जोद जान दी रही। वो स्वक्रवी मिल देखिल दे रहे। तो उना ने फिर साथ एक परवारक मेंबर वांगू। सच्चे पाई वांगू। साब कुछ देड़ा है, वो नुबाया है। अब मेरे अपने शत्य अमरच लिखिया है। एक सेल थोड़े ने जाकते जमले वर के यार पागवाट परहाने जीवन देगा मुखार। असल चलोकी उसते बोलाते अमल करते सन। यमला जट गीत कौंदावी इस तरहांदे सी जिन्ना विच्चों और लोकानू हकीकत समझाओदा सी। जित्य नजर किसे दी पहुंचेना अन्दादा लोगों पे खुरी किते हैं। जित्य नजर किसे दी पहुंचेना उस जगा टकाले ये। मेरे दल्दा बोजा खाली सी योदे वे चपाले ये। जेकर देख्या जावे ता लोक संगीत है वी किसे बे बरवाही तो रहेत। खुला हुलास ते मनुक्खी दिलांदे करीब। उन्नीस ओठवनजा तो बाद महिंदर जीत सेखों ने लाल चन नाल कौना शुरू कीता। ओस समय महिंदर जीत सेखों रेडियो दी पर्मानित कलाकार सी। बाच एस चोडी नू बड़ी परसिती मिली। आएक मिक हो जाए हान या तुं काला मैं गोरी। चल लामा लेले ये जो गलवडिया मुड को तोरी। जमला जी देनाल मेरी मुलाकात एक बड़ी लंबी कहाने है। जेहरी काफी सफियां देवीचते काफी लफसां देवीचते में ब्यान कर सागतें। पर मैं तो नहीं कुछ मुलाकातां जडियाने को में तो अनुदास दी हैं कि मेरी उना दिनाल किसरा मुलाकात हुई मैं पहला आपना रेडियो प्रोग्राम कर दी सी कली किसी देनाल नी सी ना ओ मेरे संपर्क ची सी गे में ते में नीजान वाद जदनाने के जहनारा से य whisky साब्स सफया आम्रिंदर भीबाद एस स्य उनल जान जान जे कॉया हमका तो मिने हनु एक नरींदर भीबाद और decisius के आजिंगे ख्लाक यह ए फ्क्रीए बित जनने के टिव ए ऐन मาदर नीकितन जनान जनने में जेदों बखता होदा आजा सब कुछ करना पिंदा है पर यमला जी ने आज तक किसे लड़की दे नाल नहीं गया और निरंदर बीबा वैसे जांधिया रही है मेंनु कुछी पता नहीं कर दिया है या नहीं कर दिया रही है उसनो बाद इना आखा जलियांगि ए ता मैं सवरल जाला जी ने वह तर कोई प्रोग्राम सीगा दिए किसेल साव ने नो गवर्मन कालेज शद्द्दिया तो उध्या जाई me in a mei ने नटोल किवे जाई यह जमले ने होना जमले ने होना है अच्छ से ऑगे ता उन धो मतलब मैं एक दो फे प्रोग्राम नुरिंदर भीबा जगे सिंग जग्ये दे नाल इना दे नाल मैं मतलों की, तो ते मैं दो तिन प्रोग्राम को गया तो मैं इना दे नाल प्रोग्राम शुरू कर ले। सन उन्नी सो सत्तर तों उन्नी सो नब्बे तक जिस्ते हाथ च तुम भी नई सी हुन दी उसनु गवया नई सी समझा जान्दा उस्ताथ लाल चंद भी आख्या करते सी के जदों में तुम भी कड़ी सी ता प्राण कीता सी के हे तुम भी पंजाबी लोग काईकी दी जिन्द जान बना मागा ते हुया भी उससे तरह अज तुम भी नू पंजाब दे परसत लोग साज बच्चों जाने आ जानता है मैं तेरी तु मेरा चड़ना जामी है जो यल्ड तुने में चलाईया तोड़न मामी है मैं तेरी तु मेरा उन्नीसो साथ तो बाद पंजाब दे किसे वी इलाकेच कोई उत गाठन होवे मेला होवे पावे कोई प्रोग्राम होवे लोग की बड़े मान ते सतकार नाल यमले जाठनू बलाओंदे इन्ना दिनाच यमले जाठनू उस्ताद तारन ले बड़े लोग की आओंदे कई तां पगड़ी दे के उस्ताद दे चर्णी लग जाणदे ते कई विचारे पगड़ी दे के नादी उस्तादी ले मुड के नाओंदे ते कई एहोजे विसन जो मुर पार यमला जाठनू अपना रब मन दे रहे 1905 विच आप दी बत्नी शिरिमती राम रखीदा दे हांद हो गया राम रखीदे विचोडे ने यमले जाठनू दास कर दिता सी तब बरवड़ा होन करके बच्चेयां दी देख पाल एना दे माता हर नाम कौर ने की ती राम रखीदी मौत दो बाद यमले जाठने दूचा व्या नहीं सी करवाया इसे साल पारत पाकिस्तान दी जंग लगी यमले जाठने अपने गीताच देश प्यार दे विशन भेश कीता इसे प्रकार उन्नी सो कत्तर दी जंग मेंने जदों देश दी हालत नाजुक होई ता यमले जाठने अपने गीता राही लोकां दी अनखनू वंगा रया इसे करके एना दोंवे लड़ाईयां विले पंजाबिया ने एहम योगतान पाया सी चित्ता हो गया लो परावो चित्ता हो गया लो गर्ज बिना नहीं रिस्तेदारी नहीं कोई कोट कभीला अनख जिदे विच रही कनी नहीं बनया फिरे रंगिला उस्ताद लालचन दे गीतां दे विश्यां दी गाल करिये तैना द्वारा गाय पंजाब प्रतिशत की तार्मिक ते पंजाब प्रतिशत सिक्ख देन वाले हन। ओ, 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 ऐ, अ, ओ, ऐ, ऐ, इ, ऐ, ऐ, पहला चूटा पेंग दायोयों जदो हीरी चेताला नी उन्हें तक्याज अपनी छेएते ए उन्हें तक्याज अपनी छेएते कोई मर्द पराला दूसी पन दो छड़िया चूच का ए तुधी पन दो छड़िया चूच का मेरा ते मेरे माहिदा ये मेरा ते मेरे माहिदा वे रब मेल कराया ए हीर से आलजाओं वे लुए मैं मक्के दी जेरी पीरान रोय रांजे गाल पाई पावे हुन समा बदल गया सोणे दिया नतिया जले जंजीरा पौन वाले नू गायक समझा जानता है परन्तु कदे ओह समा भी हुनता सी चदों शमले वाली पग कुर्ता चादरा ते तुम्भी कवयां दी निशानी हुन दी सी बहुत काटलो का नू पता हुवेगा के हे तुम्भी दी काड यमले जटने कड़ी सी पग नू मावा दे के तुरला जट के गौना वी यमले जटने शुरू कीता बहुत सारियां महफिलांच यमले जटने एकली तुम्भी नाल ही काया लाल रंग दी तुम्भी ते फुल बूटियां उकार के लोगड़ी दा फुल टंग के यमला जट इसनू सिंगार ता सी आपने गाय की जीवन वेच उस्ताद लाल चन ने अपनी कला दा कोई मुल नहीं सी मंग गया लोग की जित्थों वी आउंदे ओना लई ओथों दे प्रोग्राम बुक कर लेंदे जो कुझ लोकां तु लेंदे ओ कुझ मुड लोडवन्दानू मूड दे चाँ अपने शागिर्दां दे व्याहां ते शगन वज्जों दे दिन दे निमर्ता ते फकीरी दी तूनीच मस्त यमला प्रभूदी रजाच रहना पसंद कर दा सी अपनी तौड़ी जही जुत्ती चाड़के बीड़ी दे काश दे काश खिचदा यमला लोकां विच उना दा बहुत नज़े आरटांगा पारटांगा भिच्चि टल्लो मटल्लियां आउन कूझा देन बच्चे न दीन मन चल्लियां आरटांगा पारटांगा भिच्च टल्लो मटल्लियां आउन कूझा देन बच्चे न दीन मन चल्लियां एना देनाच यमले दा ज्यादा समा नवें गीता नू लिखन थे उना दी कंपोजिंग चल्लागता अपने ज्यादा तर गीता दी रच्चना यमले जटने आप ही कीती है गोरे अन पढ़ होन करके उस थाई अंतरे नू याद कर लेंदा सी फिर गुनगुना के उस गीती तुन बना लेंदा सी ते फिर अपने किसे शागिर्दनू कोल बठाके रिजिस्टर कौपी दे गीत लिखोंदा सी आपने लगबग सारे गीत एना दे मूझवानी याद सी यमले जटती तीखन बुद्धी दी मिसाल एथो मिल दी है कि कई वार अखाड़े ज गौंद्या ही स्थाई जोड के उस दे अंतरे स्टेज उपर ही कारदन दे सी एहो कारण सी के लोकी एस काल जोडू बापे दे मुरीद सन। 1960 तों बाद यमले जटते लड़के जस विंदर ते जस देव यमला ने ते उस्ताद लाल चन दे हर्मन प्यारे टोल की मास्टर ओमप्रकाश पाशी नाल संगत करनी शुरू करती ती पाशी टोल की मास्टर ने भी सैंती साल यमला चाटनाल टोल की ते संगत की ती ते आज पाशी अंगौल्या होया टोल की वादक लुद्याने शेर दी किसे तंग जही कली वेच किराय दे में कान ते रेंदाए मेरा नाव अपर का हिपाशी जाजी मेननो चारी कि साल अगे जमला जीना चल दिया पराणी रिकाटन के सत उर्णान के तेरी लिला ड्यारी है जंगल दे वेच खूआ लवादे उससे फवादे डोल सखिया नाम साही ना बोल बहुत मशाओ रिकाटना तेरी लिक राणा मिन हमचे इचल नाधियों पार कर भी आथ हे जोड़ दिया और बहा गड़ ये चाम काटी ए उसारी प्राणीर काटन के बहुत मूला प्राणी टेम डे लित टेम डिया और चारी सानम आवल दे संगती किती आः ऐए और जक तक होन पर स्रीर यडा है उमर यादा होन करके उन स् पैसा बात कात ज़ए रहे सापना जारे है, कम बात कात चल देपिना है, तोनगा काम है थोड़ियो जादा था फैना, बन अंधनाल बंदियो सब्सक्राइब भंदी नी ची और दिल्ली साधी आगे रिकाटिंगों दी रही है, रिकाट ओस टाहम पत्साता यड़ा कलकतिवों बढ़के हुंदा रहा, और गौण अले नो पहला एक रिकाट सैंपल में दा रहा, सैंपल पेज़के उस उबादर काटिंगों भिक दी रही है, गौण अले नार कमीशन उस और टोल कर दी जाओ, साधर दी नार को कमीशन ने इस वास्ते जड़ा साधी है, मजिशन है, यह ऐस टाहम मार रहा गया। ताह करके भी नार कमीशन नहीं हुदी, गौणनर दी कमीशन उस यह दा सर्णार यह ज़ूदा और साधी दा नहीं है, इस करके अधिया बहुत मैं किसे खोले करायदों बक्राइद, उसकी को मैंने मेरे टिकाना में आपक्राइदार कुर्हे रह रुछू है अब नहीं आपक्राइज कर टिकाना supports था सिंच नहीं पर आ नोर्म साम कर साहब ए। कि अचिछ उगा बिचर कगों, अचिछ हिए उच्ता सकर सुम्लियू उपना कुछ्छ इप से लुफटमी ब कुछ. सब्स्केद किलाओि एक परण के लिगां एकुछ. करें या यह कर गौर्णमेंट को अलब कर दिया कि दिन चंगे रिकर जार गे निदे नूर पूरी साब आंगरा मारे सेंदे हैं यह ले उस्ताद यमले जाट दे शर्दालू पूरी दुनिया वे च्छन 1976 तरच उस्ताद ये चौन वाले एना नू कनेडाज प्रोग्राम करन ला गए एथे एना नाल एना दी सहगाई का महिंदर जीत सेखों भी गए कनेडा दे कही शहरां वेच एना ने प्रोग्राम लाए फिर साल 1988 उनान वेच यमला जाट आपने शागिर्द निर्मल सिंग बल दे सद्दे थे इंग्लेंड चला गया ते छे महीने लंडन च रेहा लंडन तो अलावा लगपग सारे शहरां वेच यमले जाट ने प्रोग्राम पेश की थे एथे भी पाकिस्तानी ते हिंदोस्तानी पंजाबिया ने बहुत प्यार यमले जाट नो दिता जमला जी जाट मेरी पहली जडी मुलाकात होई या ओठ होंजादे वेच होई या ओसले मैं उना नो इत्थे माडल टाउन वेच फुगवाडे गाउनिया देख्या तो मिन्नू एस तरह मसूस होया कि पिजिदा को अर्च्छा तो बंदा प्तरयां ना ओस तो बाद फिर हाल ओठे कलागार जदों जान दे ही ते कही वरें दा लोग पुछणा पहिंदे थी पी जमला जी क्यों नी इंगलेंड देवेच आउंदे या मैंके भी पुछणा पहुनन जागे लादे याने एक दना सी कुदरतीन कांग साब जीडे गाउदे या एस कांग उन दे कारवेच तो होर भी मुंडे रागी सिगे नाड सफरी एक अपने नाडी गरोप देया लबाया बड़ तकडावना ने गीत एक गाया सिगा लोश लोश कार देयांगी तो सारे मिनू कर लगे भी जे जमला जी नू लाया कि आमें ते फेर तेनू मनना गे मैंके मननलवाली केडी का ले मैं पोछलाना रेक्वेस्ट करूँगा जा गे मैं आया रेक्वेस्ट किती उनने मिन्वेगाल लगई पर इंगलेंड जाना दे मैं बड़े चेरता जावना मेरी जड़ी इंगलेंड यां को हैगा लोव देयाणग अमेरका भी होया अस्तेलिया भी उह होया इंगलेंड खीर कलाकार है अर्शादों पे जे असी बंदे या असली कलाकार है अजय रफाद जड़ा तो इदेख सादे कि दना पर इसानू कोई एदा नी पड़करने पे असी बारों जाकर पैसे कठे करके लईए असी गवना यहां ताली लई असी थाली निनी गवना जड़ा पहला शो कीता असी ओ नाइटेंची कीता जिते के लोका नू खलो नू जगानी मिली जिते तेनह चार हजार बंदरी कमेस्टी से गी प्लीस आगी हो थे इनिया गड़ियां गड़ियां कई जगाना मिले प्लीस पुचे भी एकी चक करया फ़र वह बोक थे जमल जी आएए पहली वढ़ना आएए एक शो कीता दो कीते चार कीते में कभी ऐस्साजी हो नक canoe करनी है तो कहन थे पह थेरी मर जी अ पूरे शेम इन्हें पूरे गर गिन्नी एंट्री सीगी उन्नी फे पूरी करके वाया ते बात देवेच उनने फे भी मेनों जदो एरपोर्ट देचे डाउन गया उनने क्या परी मेरा तेरा इनना नेड़ हो गया भी जदों तू एक वार सान 86-87 विच बाबा शेख फरीद दे मेले थे यमला जट फरीद को टाया गड़ी खराब होन करके यमला जट थोड़ी देरी नाल मेले पुझ जया मेला परबंदका ने यमले जट नू पुरा पला के हा यमला जट वापस मुडल लगा ता पंडाल च बैठे लोका ने रोड़ा पा दिता ते फिर यमले जट ने गौन तो इनकार कर दिता फिर की सी परबंदका ने यमले जट अगे मिन्ता तरले बेंती कीती ते फिर किते यमले ने इस स्टेज तो गाया ते चंगार रंग बनने आ इस मिले तो बाद यमला जट फिर कदे इस मिले ते ना आया पामे लोकां दिया आखां हर साल यमले नू वेखन ले उद्दर दिया रेंदियां पर यमला जट वी आपनी अनकता पका सी 16 स्टंबर 1999 यमले जट दी माता हर नाम कौरता देहां धो गया यमले दी काई की ते हिम्मत पिछे एना दी माता हर नाम कौरता बहुत बड़ा हाथ सी अखबर जीरे यां रूँ अतर सीरे यां सब चांदियाने दी दिन दारे कालू देर तु लगाई जिंद दुखमे चुपाई आजा त्रिप्ता दे राज दोलारे वीवी सदीद सत्वें दहा के विच एक समा ऐसा वी सी के जेडा बच्चा दस्वीचों फेल हो जान्दा और कुछ करण जोका नहीं सी रहन्दा लालचन नू अपना प्रेडना स्रोत मन के कदूच डंडा तार पाके गौन लग पेंदा कैंदेने से आने साथ जुग दे बच प्यार सचासी कार जुग दे बच ऐसा उस दा जाकते साथ थी कोई नहीं जिस कोडे नी पैसा दुखी ये नू कोई मंगी दंदा ना दवानी तके जो सहार आयो दी किये जंदगानी कैंदेने से आने यमले दी तुम्भी लई किसे कवी ने लिख्या है तुम्भी यमले दी वेख के कायक सारे करोंकरी तुम्भीयां मडन लगे जगा कद्वां ते कौड तुम्भीयां दी मिटी कुज्यानू सूतर करन लगे दस्ते कईयां दे कड के पाई डंडे खल बक्रे दी कड के मडन लगे यमले जटाना चाज्यव जावने दा तुम्भी पुठडी हत्थांच फडन लगे देख मेरा रूप में चना जटा मारदा चरिया तो भाल पे अक्यार वे गुदारदा अल्ला जिव जाई जान आई मेरे खानियां निके सड़ करी ना प्याल वे जानियां अज मेरा लूना निमा लाल चंद यमला जाट देशगिर्दा दी गेंती हजारां चै जिस कलाकार दे हाथ च सत्वें अठवें दहाकेच तुम्भी हुंदी ओह उस्ताद यमला जाट नू आपना प्रेड़ना स्रोत उस्ताद मान लेंदा पहला दाजियों दो हएयार पॉस्ताद देश लान दों थी कि बाच उन्हान ने पांच हजार करते हुद दुबाद ने पैहान इले खेस तो फालतू पांच यार से जार जातो बदो के निसीलिया ने निसीलिया बंबेव शाकी ते गैसी उसी तीयार रहा थी शांसर दे विकाना भख बादावी सादा मेन कुराया दिमा आज ना जी जा जाना उदा अगा उदिगा रणी जाना वाँ लाल्ची नी सिह कर्देख नौन ना उनु लाल्ची किस्पित उड़ा उटा फिकेर सीगे ही् मालक चेतन बुदे फकीर गया कि उस्ताद लाल चान जमला जाता। जिस दन दायो ठुर दिया तो मेरा जी नहीं लगिदा। जिस दन दायो ठुर दिया तो मेरा जी नहीं लगिदा। सामन वांगु लतिया विच्चो पानी चमशम वगिदा। दिना शुपदा जावे निस दे प्यार बना। दिल प्यागो ते खांदा ये दिल दार बना। दुनिया दुनिया गलिया नियो मेरे यार बिना। दिल प्यागो ते खांदा ये दिल दार बिना। चार जहाडे लूप जुवानी एने मुड़ के याउनी। चार जहाडे रूप जुवानी एने मुड़ के याउनी। दिका तोले खांब तेरे लब-लब सक्की दाउनी। जुवानी एने मुड़ के खांदा ये दिल दार बिना। दिल प्यागो ते खांदा ये दिल दार बिना। जुवानी एने मुड़ के खांदा ये दिल दार बिना। जुवानी एने मुड़ के खांदा ये दिल दार बिना। पावी यमले चटते बहुत सारे शागिर्द अंगौले गएने। परंतु फेर वी औना ने अस्ताद दे डेरे नाल प्यार प्णाई रख्या। उस्ताद दे शागिर्दां विच नरिंदर बीबा जगज़संग जग्या किरपाल सिंग पोला जगीर सिंग तालब। ते उस्ताद दे सब तो छोटी उमर दे शागिर्थ, निंदर को ग्यानवी तो अलावा, होर बहुत सारे शागिर्थ होए हन। एक असर कर गई, एक जादू कर गई, ते उन्नीस ओठासी दे ठाई जो उन्नो मैं अपने पिता जी नालो दे आने उन्नादे डेरेच जाके उन्नादा शगर्द बनिया, ते तुम भी दे नाल गवना शुरू कीता, और संगीत तो मैं पतरकारी वाला लेखनी वाला आया, ते पहली कताब 1994 दे विच शपी तुम भी दे वार्स, ओदे बाद फिर उस्ताद जी दियां जीवन ते जादां बारे कताब त्यार कीती, 1997 शपी अमर अवाज, और पंजाबी युनियस्टी पटे आला ने खोज प्रजेक्ट देता, लाल चंद यमला जाट जीवन ते कला एद उते कम कीता, बहुत वड़ा मान है उना दे सब तो शोटी उम्र दे शेश होन दा, क्योंके उक महान, फंकार, फक्र, कलाकार सन, और उना दे अशीरवाद नाल, प्यार नाल, मैं दुनिया दे काफी सारे मुलकां दे वच कनेड़ा, अमरीका, अंगलेंड दी जातरा कीती, और हर थां दे ते उस्तार साब दा नाम हमेशा रोशन है, उहो आप भी कहन दे सन, कहे लोकां दा ही प्यार है, जो मैंनू लखां दे मान सन मान तो भी वद प्यारा है, एस प्यार दी खिच मैंनू आपनी मिटी नाल चोड़ी रखती है, उन जी अमले जातनू पंजाब दे बहुत सारे मिल्या विच्चों मान सन मान मिल्या है, देश विदेश ते हिंदोस्तान जो उना नू सब्यक संस्थामा, साहित सबामा, कलब्बा ते समेदिया सरकारा ने सन मान नया, साल उननी सो चिपंजाच पारत दे राश्ट्रपती डॉक्टर रजंदर परसाद ने आप नू सन मान नया, 1988 पंजाब संगीत नाटक अकेडमी ने ते 1999 पारत सरकार ने आपनू राश्ट्री पुरस्कार देता, ते आखरी वार 13 अप्रैल 1990 नू पंजाबी सब्याचार साथफा जिल्का ने सन मान नया, एना तो अलावा होर बहुत सारे मान सन मान मिले, सब्याचारिक मेलिया नाल यमले दा पड़ा मो प्यार सी, इसे करके एना ने अपनी सारी उमर अखाडियां, मेलियां, महफिला लई, ते पंजाबी मा बोली संगीत दे लेखे लादिती, उस्ताद यमले ने अपना आखरी अखाड़ा फाजिलका च तेरा अप्रेल उन्नी सो कानवे नू वसाखी वाले दिन लाया, ओ समय बिमारी दी हालत विच यमले नू गुलुकोज लगया होया सी, मारूती वैन विच उस्ताद दे पच्चे रजाई विच्छा के उन्ना नू लुद्याने तो फाजिलका ले गए, रस्ते विच लाल चंद ने अपने मुंड्या नू केहा सी, इसे स्टेज तो जदो लाल चंद यमले ने नूर पुरीदा गीत काया, तब अंडाल ताडिया नाल कोज उठया, मेलिया प्रती एस तरान दी शिदत, आज काल दे किसे विरले ही कलाकार जो देखनों मिल दी है, आम दोर ते देखन वे चौदा है, कि जो गीत कार है, ओह संगीत कार नहीं, जो संगीत कार है, ओह गीत कार नहीं, परन्तु लाल चन कोल एह दोवे गुण मौजूद सन, ओ संजीदा गीत कार दिलां दे जजब्या नू अपने गीता विच उलीक दा, फिर तुम भी दी टुणकार दे, अपने गीता नू लोका सामने काउंदा, लोकतत, हीर, मिर्जा, ससी, एने विराग दे वक्खो वक्रियां तरजां दे काउंदा, के लोकी की ले जान दे, एक वार यमला जट किसे बराच गाउन गए, यमले नू वेखन लई, दूरों दूरों लोका आए, पिंड दे दरवाजे कोल स्टेज सी, लोका दा पारे काठ हो गया, किते तिल सुटन नू जगा नहीं से मिल रही, एह गाल तूरी दे जखना पिंड दी है, फिर यमले जट अपने स्टेज खुली जगाते लॉंड ले लोका नू किहा, लोका ने लौड स्पीकर स्टेज चाके, सारे ताम चाम नू खेता चला देता, लोका दूरा इस तरह स्टेज लॉंड दी गलतू, यमले जट दी गय की प्रती लोका दा जनून ते प्यार चलकता है, पंजाब तो बाहर कोई ऐसी कंट्री जा ऐसा देश कोई भी नहीं के जिते उस्ताद लाल चंद जमला जट जीदा शगिर्द ना होगी पहली गलता एए है के जिस बंदे दे हाथ दे विच तूम भी है जो तूम भी बजार है वो जमला जाट जीदा शगिर्द होगा चाहे शगिर्द के सेदा भी होगी क्यों? कि जेडी तुम भी है तुम भी उस्ताद लाल चंद यमला जाट जी ने ही तुम भी नू जानम देता है उस्ताद लाल चंद यमला जाट तुम भी दे बातशाह ने किंग आफ वर्ल्ड 1990 अचानक ही यमले जट दे पैर दे 60 लगी कुछ महीने 60 दी असहत चीज दे बिमारी नाल चद्दो जहेद कारत्या पंजाब दा इह महान कलाकार आखिर वी दिसंबर दिन शुकरवार 1990 दी काली बोली रात नू पंजाबी संगीत नू सदा लई अलविदा कह गया पैन नान की वीरदी सांगियंब। ओगी सुक्त के वंगिरा लकडी ये मोती हंजुआ दे अक्खो किरने लग पे चल की दिलों प्यार दी तक्तुरियें बंदे बंदे दी जडी पुआ गया संग् वे गई खोली आजियों गलु वक्डी ये युजुडे खेत वसावने वाले आवे जो उस्ताद लालचंद लई होना चाहिदा सी ओ नहीं हो सक्या समेधियां सरकारां दे ऐलान नी पत्थरां तक सीमित रह गए हन सब्यचारक संस्थामा कोल पैसें दी काट है ते उस्ताद दी अगली पीडी पैसे लई हमला मार रही है बड़े अफसोस दी कल है कि जिस कलाकार ने पंजाबी संगीत नू लोक साज तुम भी दिती ते आपने सब्यकीतां दी फुलवाडी लाई उसे फुलवाडी जो कुछ गीतकार गायक गीत तोड़के आपनिया कैस्टाच पार रहे हन उस्ताद दे परिवार दी कोई सार नहीं ले रहा मैं सार छोट परंड तो बाद डू लोगी लेर विच में है थी मेरे उस्ताद जी ओंप्रकाश जी अना दे नाल में संगत करदा सी माड हमोटा एधे डीरे तो अलोग में जांदा सी उनना लोग चिए के मैं जानला पया जदो कि अनने स्टाजी ने गैप मार जाना, मैं पिताई नाल चलाई जाना, मडा मुटा प्रोराम चलांदे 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 आते जो, इनना नाल संगत करनी, मडा टोल की याला नहीं सी कुई कड़ दा, जोके बदी यार इनना नाल तजीम नाल टोलग पजानी, आम आपा मार दे सी, तो उनना नाल इनना गुजरने सी, इस करके सिद्धा सिद्धा लाया दे नाल, इनना दी तूंभी दी टिंकार नाल, पूरा चलना, तो बड़ा नान नांदा होंदा सी, तो दुखनाली कहना पनदा भी, एह जी रू, एह जी आत्मा साड़े चिक क्यों नह देखते हैं, तो आपा में याद होंदा है, हंसरा जांस, गर्दा आसमान, तो असी ही कहने, पिता दे याले दौले बेठे है शी, तो आज भी वो आज बेठे होंदे, तो आमी सानू मनलो मान सी, पूरा, और सानू सरकार की बेंती करनी पैएगी, तो आडी फ्रयाज सुने, उस्ताद यमला जटबारे उना दे सब तो छोटी उमर दे शागिर्थ निंदर को ग्यानवी द्वारा उना दी जीवनी पुस्तक अमर आवाज उन्नी सो कानवेच लिखी गई ते फेर निंदर द्वारा उना दे शागिर्थां बारे किताब तुम्भी दे वारस उन्नी सो चुरानवेच लिखी गई इस तों अलावा पंजाब स्कूल सिख्या बोर्ड द्वारा छेमी जमाद दी पाठ पुस्तक विच उना दी जीवनी छापी गई है केंदेहन कलाकारी भी एक पस्या हुं दी है देखो और साधना तो बाद सफलता किसे करमा वाले नो मिल दी है जेकर गाय कलाकारांदी गाल करिये तां दुनिया वेच सब तो वाद गिनती पंजाबी गाय कलाकारांदी है पावे एनाच ज्यादा गिनती बेतुके कलाकारांदी है परन्तु फेर वी हैरान करनवाली काल है कि दो हजार वर किलो मिटर खेतर फाल दा निका जहा सूबा पंजाब जिस दी तर्थी ने एनने कलाकार पैदा की तेहन इसे तर्थी ते पंजाबी लोग काय की दा ओह महान कलाकार पैदा हुया जिसने पंजाबी सब्याचार दी चोली साफ सुत्री गायकी पाई पावे असी पंजाबी गायकी नो अंतराश्री पदरते देखते हां परंतु साफ सुत्री लोग गायकी दी शुरुआत करनवाले बाबा बोड उस्ताद लालचंद यमला चटची दी यादगार लई कोई ठोस कदम नहीं चुक रहे उना दे जियोंदे जी असी सारे उना नो पूछ दे रहे सतकार दे रहे लेकिन उना दे दिहान तो बाद उस दरवेश कायक दे डेरेदा ख्याल रखन वाला उस दे परिवार तो सिवा होर कोई नहीं समय दी रफ्तार ने पावे आज दी नौजवान पीडी नो मशीन बना देता है परन्तु साड़े रब वरगे उस लोग गायक नो असी आपने चेते दी चंगेर जों पुल दे जा रहे है जेकर एही हाल रहा ता उस माहान का एक दिया संगीत तक पैड़ा साड़ी अगली पीडी दे दिला विच्चों मिठ दिया चाड़ किया असी पंजाबी हर कलाकार दी कदर उस दे मरन तो बाद पौने आ इसाड़ी फित्रत है सरकारां ते सबब्यक संस्थामावी हट कलाकार दे पिछ्चे दौड़ दिया हाँ क्योंकि पाजनठ दी जिंदगी विच किसे को लेना टाइम ही नहीं ते दूचा बज़ुर्ग कलाकार तों कोई मतलब नी निकल दा, प्रेस ते मीडिया वालयानों भी तत्ती ते मसालेदार ख़बर चाहिदी हुन दिये। जदों सफलता दियां पौडियां तो बात बुड़ा पेदा कच्छा बनेरा जदों कलाकार ते आउंदाए ता लोकी उसनू अंगोडा करतन दे हन। ज़ो सफलता दे शिखर्तों मुड़े आज हनेरे ती जिंदगी बतीत कर रहे हन। परंतु एह कलाकार आपनी हिंड ते अंग ते पक्के हन। किसे अग्गे मान सनमान ले हाथ नहीं आड़ते। पावे यमला जाट आज साड़े विच नहीं है। परंतु उस्ती संगीत दी रूह। आज भी पंजाबी सब्याचारतियां चड़ा विच समाई होई है। ते समाई रहेगी। लोड है उस्ताद यमले जाटती का एकिनू मुड संभालन दी। जग तेनू छड के तुपग तेनू कार ले देन तेरा होना एस हाई। प्री जिन्द ये देन तेरा होना एस हाई। जग ते देवात के बठेरा ते रुवेखिया पग ते दिकिये रुशनाई। जग ते जवाने का दिपग ता पंभूति लाओ एद विच किये चूतराई। प्रजोगिया एद विच किये चतराई। प्रजोगिया तारे उन्नु केंद निशदाई। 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 प्रजोगिया में तारे उन्नु केंद निशदाई। प्रजोगिया तारे उन्नु केंद निशदाई। झाल झाल